नमस्कार, मैं हूं Indu Ahuja और आप सभी का स्वागत करती हूं हमारे YouTube channel induji ke remedies पे। बच्चों को बहुत ज़्यादा नज़र लग जाती है, छोटे बच्चे बहुत ज़्यादा चिड़चिड़े हो जाते हैं, खाना नहीं खाते, खाना खाते तो उल्टी कर देते हैं या उनको नींद नहीं आती, उनको बेचैनी होती है, ऐसी बहुत सारी प्रॉब्लम्स होती है। अक्सर देखेंगे कि छोटे बच्चों को बहुत ज़्यादा नज़र लग जाती है। तो देखिए, सबसे पहला जो आज मैं आपको उपाय बताने वाली हूँ ये आप ज़रूर से कीजिएगा, क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा असरदार है। ऐसे तो मैं काफ़ी सारे उपाय आपको बताऊँगी, आप इसमें से कोई भी ले सकते हैं, जो भी आपको कंफर्टेबल लगे। आपको चाहिए तो दो तीन भी आप साथ में ले सकते हैं, आपको चाहिए तो सारे भी आप कर सकते हैं। ये आप उपाय ज़रूर से कीजिएगा। अगर आपके थोड़े बड़े बच्चे हैं तो आप उनके लिए भी ये उपाय कर सकते हैं, ये बहुत अच्छे से काम करेगा, सिर्फ आपको विश्वास के साथ करना है। तो सबसे पहले उपाय में आपको क्या करना है, रुई की आपको बाती लेनी है, पांच बाती आपको लेनी है और बाद में पांच बाती को आपको मिला के उसको एक कर देना है। पांच का लॉजिक इसमें ये होता है कि जब आप पांच बाती को एक करते हैं तो उससे नज़र बहुत जल्दी उतर जाती है बच्चे की, ठीक है। तो ये पांच का फिगर होना चाहिए। अगर आपके पास रुई है तो आप उसकी पहले पांच बाती कर लीजिए, अलग-अलग बनाने के बाद फिर आप उसको जोड़ के एक कर दीजिए। अब आपको क्या करना है, सरसों का तेल आपको लेना है, कोई भी आप ले सकते हैं, सरसों का तेल आपको लेना है। एक अलग से आपको एक पतीला लेना है और उसमें आपको पानी भर के रख देना है। तो आप क्या करेंगे, इस बाती को जो आपने बनाया है इसको आप सरसों के तेल में डुबोएंगे। डुबोने के बाद आप अपने बच्चे के ऊपर सर से लेके पैर तक इसको आपको तीन बार घुमाना है क्लॉकवाइज, ठीक है। तीन बार ऊपर से नीचे आपको इसको घुमाना है। घुमा के आपको इसको जलाना है। जलाएंगे आप कैसे, एक कोई भी घर में चिमटा पड़ा होगा ना, वो चिमटे से आप उस बाती को दबा दीजिए, नहीं तो इससे आपका क्या हाथ जल जाएगा। फिर चिमटे में आप उस बाती को ले लीजिए और बाद में आप उसको जला दीजिए। जलाने के बाद आपने जो पतीला जो पानी का भरा था उसके ऊपर इसको पकड़ के ऐसे रख दीजिए, ठीक है, पानी से थोड़ा सा ऊपर, ताकि जो टप टप जब वो तेल गिरेगा तो वो पानी के अंदर ही गिरेगा। अगर जल्दी जल्दी तेल टपक रहा है इसका मतलब बच्चे को बहुत ज़्यादा नज़र लगी है और उसमें एक आवाज़ भी आपको आएगी, बहुत ज़्यादा आवाज़ भी आएगी, ठीक है। तो ये आपको करना है। बाद में आपको वो पानी आपको फेंक देना है, आप इसको फ्लश कर सकते हैं और जो आपकी बाती जल गई उसको भी आप डस्टबिन में फेंक सकते हैं। तो ये आपको सबसे पहला उपाय करना है। तो ये उपाय आपको सबसे पहले करना है, लेकिन इसमें नियम ये है कि सात दिन तक आपको कंटिन्यू करना है, ठीक है, आप कहीं पे भी इसको बैठ के करा सकते हैं। अगर बच्चा छोटा है तो आप गोदी में उसको लेटा के भी कर सकते हैं, लेकिन अगर बड़ा बच्चा है तो कोशिश करें कि आप अपने बच्चे को बोले कि दरवाज़ा जो आपका मेन डोर है ना, वहाँ पे वो बैठ जाए, ठीक है, अंदर की तरफ। अगर वहाँ पे भी नहीं पॉसिबल है तो आप कहीं पे भी बिठा दीजिए अपने हिसाब से। सिर्फ आपको बीच में चुप रहना है, मन में आपको बस ये बोलते चले जाना है कि जो भी बच्चे को नज़र लगी है या जो भी नेगेटिविटी है वो सारी निकल गई है और वो इस बाती के अंदर समा गई है। उतारते वक्त आपको ये बोलना, कंटिन्यू सात दिन तक आप कीजिएगा। सांझ के वक्त वैसे करेंगे तो वो ज़्यादा अच्छा है, जब सनसेट हो रहा होता है, ठीक है। ये आप सबसे पहले करेंगे। दूसरा उपाय आपको क्या करना है, एक आप रोटी ले लें, चपाती ले लें, जब भी, भी आपकी जब घर में बनती है तो एक नॉर्मल एक पहले रोटी आप साइड कर दें, उसमें एक गुड़ का टुकड़ा आप डाल दीजिए, कोई भी गुड़ आप ले सकते हैं, उसको आप रोटी के अंदर रोल कर दीजिए। रोल करने के बाद वो गुड़ और रोटी आप अपने बच्चे के ऊपर तीन बार घुमा लेंगे। कोई भी डायरेक्शन में आप ये कर सकते हैं, पूरे दिन में आप ये कभी भी कर सकते हैं। तो आपको वो रोटी लेनी है, बच्चे के ऊपर से तीन बार आपको घुमाना है और बाद में सीधा लेके जाके आपको गाय को जाके खिला देना है, ठीक है। अगर आपके यहाँ गाय अवेलेबल नहीं है तो ये वाला जो पार्ट है, ये वाला जो उपाय है, आप उसको स्किप कर सकते हैं, क्योंकि मैं दूसरे उपाय भी आपको बता रही हूँ। नेक्स्ट उपाय में आपको क्या करना है, आपको अपने बच्चे की राइट हैंड में, चाहे वो बेटा हो या आपकी बेटी हो, आप अपने उसके राइट हैंड में एक काला धागा आप बांध देंगे, मनोकामना करते हुए कि अब ये एक कवच बन चुका है आपके बच्चे के आगे। जिस किसी भी गुरु को, भगवान को आप मानते हैं, आप उनको याद कर सकते हैं और आपको ये प्रार्थना करनी है कि अब ये कवच है, आपके बच्चे का सुरक्षा कवच है, तो आपको वो हाथ में उसके बांध देना है। मंगलवार या शनिवार वाले दिन बांधेंगे अगर राइट हैंड में तो वो ज़्यादा अच्छा रहेगा। तो ये आपको बांध के रखना है। हो सके तो अपने बच्चे को काला टीका आप ज़रूर से लगाएं। आप चाहे तो कान के पीछे भी लगा सकते हैं, लेकिन अगर आप माथे पे लगा दे या गले पे लगा दे या चेहरे पे या कहीं पे भी अगर आप लगा देते, अगर आपका छोटा बच्चा है, तो उससे क्या होगा, जो भी व्यक्ति आपके बच्चे को देखेगा तो उसकी नज़र उस काले टीके पे ही अटक जाएगी। तो तुरंत नज़र, वो ऐसा बोलते हैं ना कि काला टीका जब लगाते तो नज़र डायरेक्ट नहीं लगती, क्योंकि जो नज़र होती है वो काला टीका उसको एब्जॉर्ब कर लेता है। तो छोटा बच्चा तो आप काला टीका उसको इस तरीके से लगा सकते हैं, तो ये बहुत अच्छे से ये काम करेगा। अगर आप काला टीका नहीं लगा सकते तो आप गले में भी काला धागा बच्चे को पहना सकते हैं, इससे भी बहुत ज़्यादा परिवर्तन आएगा। ये नहीं आप बोले कि फिर पूरे काले कपड़े पहनाने, नहीं, काले कपड़े तो उल्टा बिल्कुल भी बच्चों को नहीं पहनाने। आप काला धागा पहना सकते हैं या काला टीका लगा सकते हैं, काजल का नॉर्मल। आप बच्चों के आंखों में सुरमा भी लगा सकते हैं अगर आप लगाते होंगे तो, नहीं भी लगाएंगे तो भी ठीक है। अच्छा, अगर आपका बच्चा बहुत ही छोटा है और दूध पीने वाला बच्चा है, अगर आप उसको बॉटल से दूध पिलाते हैं तो इस बात का आपको ध्यान रखना है कि जो बॉटल है उसको आप हमेशा कवर रखें। देखिए, कपड़े के जो कवर आते हैं ना, वो आप ले लें या खुद आप घर में बना लें या नैपकिन से आप उसको कवर कर लें। किसी भी सामने और किसी व्यक्ति के सामने बच्चे को डायरेक्ट ऐसे कभी भी दूध ना पिलाएं, ठीक है, क्योंकि दूध पे भी नज़र लगती है। तो इसलिए जब भी आप दूध पिलाते हैं बच्चे को तो डायरेक्ट बॉटल से ऐसे खुला नहीं पिलाना, आप उसको कवर कर लें। इस बात का आपको बहुत ज़्यादा ध्यान रखना है। खाने पे, या दूध पे या पानी पे भी कई बार नज़र लग जाती है, तो आप कवर करके जितना रखेंगे उतना अच्छा है। आप अपने बच्चे को छोटा सा लोहे का कोई भी पेंडेंट भी गले में पहना सकते हैं। काले धागे में एक छोटा सा लोहे का पेंडेंट आप पहना दीजिए, उससे भी परिवर्तन आ जाएगा, क्योंकि उससे भी नेगेटिविटी बहुत ज़्यादा एब्जॉर्ब होती है। ये भी आप मंगलवार या शनिवार वाले दिन उपाय कर सकते हैं। अब नेक्स्ट जो उपाय आपको बता रही हूँ, आपको क्या करना है, जहाँ पर भी आपका बच्चा सोता है तो ऐसे में आपको थोड़ा सा खड़ा नमक जिसको बोलते हैं या सी सॉल्ट, समुद्री नमक बोलते हैं, वो आप ले लें। वो नहीं है तो आप सेंधा नमक ले सकते हैं। एक कांच के कटोरे में आपको ये नमक डाल देना है और थोड़े से उसमें केसर आपको डाल देना है। केसर की एक दो आप धागे उसके अंदर डाल दीजिए और इसको कमरे में कहीं पे भी छुपा के आप रख दीजिए। आप मंगलवार या शनिवार वाले दिन इसको आप रख सकते हैं। हर हफ्ते आपको ये नमक चेंज करना है। इसको आप क्या करेंगे, जो बाथरूम का जो फ्लश होता है उसमें आप डाल देंगे, वापस से दोबारा आप भर के रख देंगे। तो ये आपको नियम से करना है। अब आपको बताती हूँ और एक नेक्स्ट उपाय, ये बहुत ही सुपर्बली काम करता है। आपको क्या करना है, तुलसी का जो पौधा होता है ना, उसमें देखिए सूखी टहनियाँ होती है, थोड़ी सी आपको निकाल के रख लीजिए, या पुदीने का अगर होगा तो उसकी टहनी आप निकाल दें, तो जो भी आपको मिल जाए, या दोनों अगर मिल जाए तो सबसे बेस्ट होगा। अगर ये दो टहनी आपको नहीं मिलती है या आपके पास नहीं है तो पूजा स्थान पे आप कोई भी जो हवन की लकड़ियाँ होती है ना टहनी, वो छोटी-छोटी आप लकड़ियाँ वो लेके आ जाएं और उसको क्या करना है, थोड़ा सा कपूर के साथ आपको जला के पूरे घर में उसका धुआं करना है या पर्टिकुलर कमरे में जाके उसका धुआं करना है। अगर बच्चे को एलर्जी है तो बच्चे को आप पहले बाहर लेके आ जाएं और उसके बाद वो कमरे में आपको जला के धुआं कर लें। ये पूरे दिन में आप कभी भी कर सकते हैं। ये डेली नियम से आपको ये भी 21 दिन तक करना है। अच्छा, ये जो भी आपको मैंने प्रोसेस बताया ये आप 21 दिन तक करेंगे। अब 21 दिन के बाद वापस अगर दोबारा ये कभी भगवान नहीं करे ये प्रॉब्लम आ जाए तो आप इसको दोबारा से 21 दिन कर सकते हैं। 21 दिन नहीं कर सकते तो हफ्ते में केवल एक बार भी करेंगे तो भी ठीक है, लेकिन जब फर्स्ट टाइम आप करेंगे पहली बार तो आपको 21 दिन का ये नियम का पालन करना है। रही धागे की बात जो मैंने आपको बताई थी, जो आपको बांधना है, वो तो जब भी आपको लगे कि अब ये पुराना हो गया तब आप उसको चेंज कर सकते हो, तो उसमें 21 दिन का वो फॉर्मूला काम नहीं करता। तो ये चीज़ आप ज़रूर से कीजिएगा। जैसे जैसे आप ये करते चले जाएंगे ना, आप इमीडिएटली अपने बच्चे के अंदर परिवर्तन देखिएगा। एक बार एक करके तो देखिएगा, देखिए इमीडिएटली आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएंगे कि आपके काम होने लग गए हैं। जितना हो सके इस वीडियो को शेयर कीजिएगा, क्योंकि बहुत सारे लोग हैं जिनको ये परेशानी आ रही है, जिनके बच्चों को ये बहुत ज़्यादा दिक्कतें आ रही है। तो आपके वीडियो शेयर करने से देखिए उनके काम बनने लग जाएंगे और इससे आशीर्वाद ही मिलेगा। तो ये ज़रूर से अच्छा काम आप कीजिएगा।
अब जाने से पहले आपको और एक ज़बरदस्त उपाय बता देती हूँ। आपको क्या करना है, मोर पंख लेने हैं। दो मोर पंख आप ले सकते हैं और दो मोर पंख को केवल आपके बच्चों के ऊपर आपको ऐसे लगाना है उसको। बस ऐसे दो मोर पंख आप अपने बच्चे के सर पे लगा दीजिए और लगाते लगाते आपको ये बोलना है कि जो भी नेगेटिविटी है, जो भी नज़र है, वो इस मोर पंख के अंदर समा गई, ऐसा आपको बोलना है। और बस ऐसे तीन चार बार ऐसे आपके बच्चे के सर के ऊपर आपको उसको मोर पंख को लगा देना है, ऐसे सहला देना है उससे, ठीक है। ये आप कर सकते हैं, इससे बहुत ज़्यादा परिवर्तन आएगा। अब आपको क्या करना है, अब जो एब्जॉर्ब हो गई है वो नेगेटिविटी उस मोर पंख के अंदर, उसको आप कैसे निकालेंगे? आप थोड़ी सी मिट्टी ले सकते हैं, आपके गार्डन में होगी या घर के बाहर थोड़ी सी कोई भी मिट्टी आप ले लीजिए और उसके ऊपर, मतलब ये मिट्टी आप ऐसे थोड़ी देर डाल के रख दीजिए, पाँच मिनट के लिए वो मिट्टी मोर पंख के ऊपर आप डाल के रख दीजिए, कहीं पे भी, घर के बाहर या घर के अंदर, जहाँ भी आपको समझ में आए, बस मिट्टी आपको डाल के रख देनी है। और पाँच मिनट बाद आप वो मिट्टी हटा देंगे। सूखी मिट्टी आपको लेनी है, लाल मिट्टी होगी तो ज़्यादा अच्छा है। और फिर आप निकाल दें और मोर पंख को झाड़ दें, तो सारी जो नेगेटिविटी है वो सारी की सारी उसमें से निकल जाएगी। दोबारा से आप मोर पंख को आप इस्तेमाल कर सकते हैं। ये आप कभी भी कर सकते हैं, आप इक्कीस दिन कंटिन्यू करना चाहें तो भी कर सकते हैं, नहीं तो आप बीच बीच में इस उपाय को कभी भी कर सकते हैं। मोर पंख वाला तो हमेशा ही काम करेगा, तो ये आप ज़रूर से कीजिएगा। आप तकिए के नीचे भी बच्चे के मोर पंख आप रख सकते हैं, इससे भी उनको बुरे सपने नहीं आएंगे, ये भी बहुत अच्छे से काम करेगा। तो ये सारे उपाय जो भी मैंने आपको बताए हैं, आप इसको विश्वास के साथ ज़रूर से कीजिएगा। और हाँ, अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो पास में आप यहाँ पे देख रहे हैं हाथ जोड़ता हुआ निशान, वहाँ पे आप ज़रूर से क्लिक कर दीजिएगा। उसके पास में आप जो दो वीडियोस देख रहे हैं वो आप देखना चाहें तो वो भी आप देख सकते हैं। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक आप अपना पूरा पूरा ध्यान रखिएगा। I wish you all the best, God bless you. नमस्कार।